logicalreasoning वाला सेक्शन आज देखेंगे, ठीक है ना। तो लेटेस्ट पेपर लेने का रीज़न ये है कि एग्जैक्टली आपको आइडिया लग जाए कि पेपर में क्वेश्चंस कैसे आने वाले हैं, ठीक है ना, ताकि आप अपनी जो प्रिपरेशन है उसका लेवल उस हिसाब से कर पाओ। क्लियर है क्या? ठीक है, ठीक है। तो SSC JE 2024 के पॉइंट ऑफ व्यू से अपन कर रहे हैं यहाँ पे logicalreasoning. ये पेपर हुआ था 9 अक्टूबर को थर्ड शिफ्ट में, ठीक है, 2023 में। डन। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं reasoning के क्वेश्चंस। तो ये रहा आपके सामने पहला क्वेश्चन, फर्स्ट क्वेश्चन। चलिए आंसर बताइए, जल्दी आंसर बताइए। अच्छा याद रखिएगा पेपर काफ़ी अच्छा बना हुआ है, इसीलिए कट ऑफ रिलेटिवली कम गया था इस पेपर का, ठीक है ना। तो आप पहले से मेंटली प्रिपेयर रहिए कि क्वेश्चन अच्छे हैं। डन। चलिए बताइए, और सीखने के पर्पज से क्लास में बैठिए। डन। चलिए बताइए। सी, ओके, ठीक है, ओके। देखो क्या क्वेश्चन है, तो फ्यू माउंटेन्स आर रिवर्स। देखो जरा, few mountains, few mountains are rivers, ठीक है, few mountains are rivers, most rivers are valleys, ठीक है क्या, मोस्ट रिवर आर वैलीज, ध्यान से समझेंगे, मोस्ट रिवर आर वैलीज, ठीक है क्या, most river are valleys, all valleys are hills, all valleys, all valleys are what, hills, ठीक है। ये जो ग्रीन में आप देख रहे हो that is what, all valleys are hills. देखो सारी की सारी वैलीज क्या है, हिल्स हैं। फिर से देखो क्या है कि कुछ पहाड़, कुछ पहाड़ नदियां हैं, तो कुछ है तो मैंने थोड़ा सा सेक्शन कॉमन रख दिया, कुछ पहाड़ नदियां हैं। दूसरा, अधिकांश नदियां घाटियां हैं, तो जो ज्यादातर रिवर हैं वो बेसिकली क्या है, वैलीज हैं या फिर घाटियां हैं, ठीक है। सभी घाटियां पहाड़ियां हैं, सभी वैलीज बेसिकली क्या हैं, हिल्स हैं, सभी वैलीज हिल्स हैं। अब ये आपका डायग्राम बन चुका है, अब इसके हिसाब से क्वेश्चन देखते हैं, कंक्लूजन क्या है। फ्यू माउंटेन्स आर वैलीज, देखो फ्यू माउंटेन्स, क्या माउंटेन का थोड़ा भी हिस्सा वैलीज है क्या? नहीं, ये गलत है। सम हिल्स आर माउंटेन्स, क्या कुछ हिल्स माउंटेन है? नहीं, ये भी गलत है। Some river are hills, some, ये देखो पूरा रिवर है और ये पूरा हिल्स है, रिवर का कुछ हिस्सा हिल्स भी है, सम रिवर्स आर हिल्स, तो थर्ड स्टेटमेंट इज राइट। तो इसका मतलब what is the answer, only conclusion 3 follows, ठीक है क्या।
चलिए क्लियर सबको, आगे बढ़ जाते हैं। अच्छे क्वेश्चंस आने वाले हैं, सीखने को बहुत अच्छे मिलने वाले हैं, ठीक है ना, बहुत सारे कॉन्सेप्ट सीखने को मिलने वाले हैं। चलिए आंसर बताइए इसका। क्वेश्चन नंबर सेकंड, जिस तरीके से हैम्पर का रिटार्ड होता है उसी तरीके से आपको बताना है। हैम्पर का जिस तरीके से रिटार्ड होता है उसी तरीके से आपको बताना है कि इसमें से which one is correct. Same relation ढूंढिए। पहले आप ये देखिए कि हैम्पर का रिटार्ड मतलब बाधा डालना, धीमा करना, बाधा डालना, धीमा करना, मतलब दोनों सिनोनिम्स टाइप के लग रहे हैं। क्या लग रहे हैं? सिनोनिम्स टाइप, या तो एंटोनिम्स होंगे या तो सिनोनिम्स होंगे। तो ये क्या लग रहा? बाधा डालना, धीमा करना, एक ही बात है, तो सिनोनिम्स लग रहे हैं। अब देखो इसमें से सिनोनिम्स कौन कौन है, तो very good, what is the right answer? Right answer is A, that is what, फीका करना या नीरस। कहते हैं हमारे जीवन में कोई नीरस ही नहीं, मतलब हमारा जीवन ही नीरस हो चुका है, हमारे जीवन में कोई रस ही नहीं रहा। जीवन नीरस होना का मतलब क्या है? फीका हो जाना, फीका होना बेसिकली, ठीक है। तो right answer is what? A, because both are synonyms of each other, ठीक है ना, पर्यायवाची शब्द हैं बेसिकली ये। डन, क्लियर है सबको? चलिए, मतलब कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत आपकी इंग्लिश की भी टेस्टिंग हो, होगी यहाँ पे। भावुक नहीं होना है, क्वेश्चन पे ध्यान दो। चलो question number three, question number three बोलो। Mustang horse, Mustang and horse, जिस तरीके से मस्टैंग और हॉर्स में रिलेशन है उसी तरीके से आपको बताना है इसमें से किसका रिलेशन है। एक्चुअली मस्टैंग एक ना ब्रीड है, हॉर्स की एक ब्रीड है, ठीक है, हॉर्स की एक ब्रीड है। और इसी तरीके से बिल्ली की, कैट की एक ब्रीड है बर्मीज, ठीक है, जो ये वर्मा में पाया जाता है शायद म्यांमार साइड में, ठीक है। तो actually right answer is what? B. अभी थोड़ा सा जनरल नॉलेज में ये घुस गए ना, ये reasoning नहीं रहा, अभी जनरल नॉलेज हो गया कि ये शायद अफ्रीका साइड में पाया जाता है कि घोड़े की एक ब्रीड होती है मस्टैंग, तो उसी तरीके से कैट की एक ब्रीड होती है बर्मीज, ठीक है। खैर आगे बढ़ जाते हैं, नेक्स्ट। चलिए इसका आंसर बताइए, question number four, question number four, जिस ब्रांच को क्या लिखा गया है? D U C Q E K, carbon को क्या लिखा गया है? E D T E Q Q, तो उसी तरीके से D R I V E N को क्या लिखा जाएगा? जल्दी बताइए।
ब्रांच को D U C Q U E K carbon को, तो पहले आप इसमें रिलेशन ढूंढिए फिर इस पे आ जाइए। जल्दी बताइए सब लोग, जल्दी बताइए सब लोग। देखो जरा, बी ए कितना है आपका, दो अठारह एक फोर्टीन तीन आठ सत्रह पाँच और ए आपका ग्यारह, ठीक है क्या। तो plus two plus three plus two plus three plus two plus three, ठीक है क्या। तो प्लस टू प्लस थ्री वाला कॉन्सेप्ट बन रहा, तो देख लेते चार अठारह नौ बाईस पाँच फोर्टीन, तो प्लस टू छः प्लस तीन इक्कीस ग्यारह प्लस तीन पच्चीस प्लस बेसिकली सात और ये प्लस तीन सत्रह, ठीक है, दो तीन दो तीन दो तीन। अब बस आप क्या करो, यहाँ पे लिख दो सिक्स किसका होता है, एफ का, और यू एन के एक्स, ठीक है, सॉरी वाई क्या होता है, वाई, सात जी और क्यू, तो है क्या कोई, F U K Y G Q, right answer is what, B, ठीक है क्या, right answer is what, B. Clear है बात। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, आगे बढ़ जाते हैं। समझ में आ गया ना सबको? जितना जल्दी नंबर लिखोगे उतना जल्दी डिटेक्ट कर पाओगे। मान लो नंबर इस, खैर इसके लिए तो नंबर नहीं भी याद होता कि बी सी डी, मतलब एक लेटर छोड़ करके, आर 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 के बाद बेसिकली क्या आता है, एस टी यू, तो दो लेटर छोड़ करके, इस तरीके से भी आप सोच सकते थे, कोई बड़ा इशू नहीं था, ठीक है। चलिए आगे आ जाते हैं, इसका आंसर बताइए, इसका आंसर बताइए। पहले आप इसमें क्या पूछा है, select the set in which the number of related in the same way as are the number of the following sets. तो पहले आप इसमें देखो रिलेशन क्या है, थर्टी सिक्स सिक्स, मतलब कैसे कैसे थर्टी थ्री और सिक्स को हम फिफ्टी फोर लिख सकते हैं, ट्वेंटी टू और सेवन में क्या रिलेशन करें कि थर्टी आ जाए। उसी तरीके से पहले आप इसमें रिलेशन आइडेंटिफाई करो, फिर उसी रिलेशन को इधर इंप्लीमेंट कर लीजिएगा, ठीक है क्या, उसी रिलेशन को इधर इंप्लीमेंट कर लीजिएगा। जल्दी बोलो, दिमाग लगाओ जल्दी।
तो देखो जरा क्या हो जाएगा। अब एक 54 है, अगर मैं 54 का हाफ सोचूं तो कितना होता है, 27, 27। अब 27 इनके ऑपरेशन से आ सकता है क्या? तो 33 माइनस 6, हाँ आ जाएगा। तो 33 माइनस 6 ये कितना आ जाएगा, 27, दो से मल्टीप्लाई कर दिया। एक ये आइडिया लगा, चलो एक काम करते हैं दूसरे में देखते हैं आता है कि नहीं आता है। इसका हाफ कितना होगा, 15, पन, मतलब इसका हाफ 15, 15 आ सकता है क्या? 22 में से 7 गया 15, हाँ आ जाएगा। तो 22 माइनस 7, ठीक है, कितना हो गया 15 गुणे 2, ये कितना आ गया 30 आ गया। अब आप देखो कि सेम रिलेशन को कौन फुलफिल कर रहा है। जैसे 26 माइनस 8, 26 माइनस 8 कितना हो गया 18, 18 दूना 36, ये तो इसको सेम पैटर्न पे चल रहा है, ये तो सेम पैटर्न पे चल रहा है। 18 माइनस 30 15, 18 माइनस 3 15 दूना 30, ये पैटर्न पे नहीं फॉलो कर रहा। 14 minus 4 that is 10, 10 into 2 that is 20, but ये 26 है, ये भी नहीं कर रहा। इसी तरीके से 24 minus 2 that is 22, 22 into 2 that is 44, but क्या दिया हुआ है 66, तो ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा। तो what is the right answer? Right answer is A. समझ में आया सबको? जल्दी बता दीजिए एक बार, ठीक है क्या? डन। तो इस तरीके से आपको, और मैक्सिमम टाइम यही होगा कि जो दो छोटे नंबर होंगे ना उसमें ऑपरेशन करोगे और तीसरा नंबर आप लाओगे, ठीक है ना। चलिए आगे बात करते हैं। इसका आंसर बताइए, इसका आंसर सबसे चाहिए मुझे। Select the option that represent the correct order of the given words as they would appear in an English dictionary. जल्दी बोलिए, इंग्लिश डिक्शनरी में इनको आपको अरेंज करना है। इसका आंसर मुझे सबसे चाहिए, जल्दी बोलो। तो डब्लू पहला लेटर में तो कुछ है नहीं, ये दूसरा लेटर है, तो दूसरे लेटर के हिसाब से एच का कितना होता है 8 8, और ये कितना है 9 9 8 9। तो बेसिकली अगर आप ध्यान दो तो 1 2 और 5 ये पहले आ जाएगा, चलो सब में ही है। तो आगे देख लेते हैं, आगे देख लेते हैं कि 5 और 1 में कौन पहले आएगा। 5 और 1 में देख लेते हैं कौन पहले आएगा। तो डब्ल्यू एच आई यस, यहाँ पे ग्यारह है, यहाँ पे सोलह है, पी बेसिकली क्या है सोलह, ग्यारह, तो मतलब एक पहले आएगा, एक पहले आएगा, तो या तो ए दोनों नहीं होंगे, एक पहले आएगा, पांच दूसरे पे आएगा। अब दूसरे को देखने की जरूरत नहीं है, तीन और छह में देख लो आप, एक पांच दो, एक पांच दो। अब तीन और छह में देख लो, आंसर बता दो आप, तीन और three and six, three and six, W I S, यहाँ पे टी है, टी के लिए ट्वेंटी होता है और एच के लिए एट होता है, तो सिक्स पहले आ जाएगा। तो what is the right answer? Right answer is A. ठीक है क्या? Right answer is A. चलिए बढ़िया, वेरी गुड। तो राइट आंसर इज ए. ठीक है, चलिए इसका आंसर बताइए सब लोग, इसका आंसर बताइए। Select the option that represent the correct order of the given words as they would appear in English in an English dictionary. वही डिक्शनरी से रिलेटेड क्वेश्चन है, ये भी अटेम्प्ट करोगे आप, बोलो जल्दी। तो यहाँ पे तीसरे लेटर से डिफरेंस आना स्टार्ट हो रहा है, तीसरे लेटर से। ठीक है क्या? जे का कितना होता है दस, ई का कितना होता है पाँच, एल, एल का बारह और ई का कितना पाँच और एल का बारह। तो सबसे कम कौन है? पाँच। तो बेसिकली दूसरा सबसे पहले आ जाएगा, दूसरा सबसे पहले आ जाएगा। तो ये तो फिर तुरंत ही आंसर बता दोगे ना आप, बोलो हाँ या ना। अगर दूसरा सबसे पहले आ गया, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, सॉरी सॉरी सॉरी, यहाँ पे देखो दो और दो और चार में डिफरेंस है, तो O B E O B E. अब यहाँ पे देखो वाई है और ये डी है। अब इसमें पहले आप देख लो ना, ओ बी ई, तो यहाँ पे डी है, तो चौथा सबसे पहले आ जाएगा और फिर दूसरा आएगा, चौथा पहले आएगा दूसरा आएगा, ठीक है, चौथा दूसरा। अब, अब इसके बाद देखो क्या होगा, इसका तो हो गया four and two, four and two, ये तो कंफर्म है। अब बाकियों में देख लेते हैं, बाकियों में देख लेते हैं कि one five three, one five three, तो इसमें कौन कौन आएगा? तो बेसिकली यहाँ पे देखो ए दस, ए तीस, ए आ जाएगा four two one, four two one, या तो ए होगा या तो ए होगा। अब पाँच और तीन में देख लो बस आप, पाँच और तीन में तो जी ए टी, यहाँ पे आई, आई मतलब नौ, नौ और ए पंद्रह, तो बेसिकली तीन पहले आ जाएगा। तो what is the right answer? Right answer is B. ठीक है क्या? राइट आंसर इज बी। ये पांच यहाँ पे है ना, पांच यहाँ पे है, कंफ्यूज मत होना ये, ठीक है, पांच यहाँ पे है, क्लियर है क्या? चलिए आगे बढ़ जाते हैं, आगे बढ़ जाते हैं। इसका आंसर बताइए, इसका आंसर बताइए।
क्वेश्चन नंबर एट बताइए बताइए क्या बोला गया है? All dogs are cat, all dog are cat, ठीक है, सारे कुत्ते बिल्लियाँ हैं, all dogs are cats, done. दूसरा फिर से देखिए, some cows are cat, some cows are cat, some cows are cat. अब जब उसने बोला सम काउज आर कैट तो दो ऑप्शन हो सकते थे, या तो मैं ऐसे बना दूँ, या तो मैं ऐसे बना दूँ कि सम काउज आर कैट, या फिर मैं ऐसे भी बना सकता था some cows are cat, some cows are cat, ठीक है। बट इसने साफ साफ बोला but some cows are cat but not the dogs, तो इसलिए हमें ये वाला केस कंसीडर नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि अगर ये वाला केस कंसीडर करोगे तो some cows are cat as well as some cows are dogs as well, बोलो हाँ या ना। तो इसलिए हमें एक, हमें एक केस कंसीडर नहीं करना पड़ेगा। क्या ये बात सबको समझ में आ गई क्या? तो ये काउज अलग रखना पड़ेगा, डॉग अलग रखना पड़ेगा, क्योंकि साफ साफ बोला है some cows are cat but not dogs. Yes या नो? इसने बोला है ना, इसलिए मुझे अलग अलग करना पड़ेगा। अगर मैंने साथ में रखा तो फिर क्या हो जाएगा, फिर ए वाली स्टेटमेंट गलत हो जाएगी इसकी। अब इस ए एग्जैक्ट डायग्राम है, अब आ जाओ आप कंक्लूजन पे। व्हाट इज द कंक्लूजन? देखो जरा क्या बोला है, सम डॉग्स आर काउज। क्या सम डॉग्स आर काउज? नहीं, जब अलग अलग है तो कहां पे होगा सम डॉग्स आर काउ, तो बेसिकली ये तो गलत हो गया, कोई भी नहीं है, सम डॉग अलग है काउ अलग है, तो कैसे बोल सकते हो सम डॉग्स आर काउ? तो पहला स्टेटमेंट तो गलत है। दूसरा देखो, some cats are both dogs and cows, some cats are both dogs and cows, कहां कॉमन तो है ही नहीं ना। ये दूसरी वाली लाइन तब सही होती जब मैंने काउ को ऐसे बनाया होता, ऐसे बनाया होता, तब आप बोलते कि सर देखो, सर देखो कुछ बिल्लियां हैं जो कुत्ते भी हैं और गाय भी हैं। समझ में आया क्या? बट मैंने ऐसे बनाया नहीं है, तो आप ए वाला स्टेटमेंट भी गलत कर दोगे कि some cats are both dogs and cows. Both बोल दिया ना, बोथ कि दोनों होंगे, ऐसा तो है नहीं। कोई भी ऐसी बिल्ली नहीं है जो कुत्ता भी है और गाय भी है, कोई भी ऐसी बिल्ली नहीं है जो कुत्ता भी है और गाय भी है। बोलो हाँ या ना?
अरे बता दो यार, क्लियर हुआ नहीं हुआ? तो ये भी गलत है, तो neither one nor two follows. ठीक है, एक छोटी सी गलती फिर वही है, यहाँ पे यही चीज तो ध्यान रखना है ना हमें, यही चीज तो ध्यान रखना है, क्योंकि आप अगर जल्दीबाजी में करोगे तो एक नंबर तो जाएंगे ही जाएंगे, पॉइंट टू फाइव जो आपने सही किया होगा उसके भी निकल जाएंगे, तो वन पॉइंट टू फाइव नंबर का बेसिकली यहाँ पे लॉस हो जाएगा और उससे पता नहीं कितने हजार पीछे चले आओगे। ठीक है ना, तो ध्यान रखेंगे इन बातों का। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। और याद रखना मार्क्स डजेंट मैटर, reasoning के हैं, टेक्निकल के हैं, जीएस के हैं, मार्क्स मार्क्स होते हैं। ठीक है ना। और अगर बोला जाए कि SSC JE की 200 नंबर में से सबसे आसान नंबर कहां से उठाए जा सकते हैं, तो दैट इज reasoning, हमेशा याद रखना। चलिए क्वेश्चन नंबर 9, इसका आंसर बताएं। क्वेश्चन नंबर 9, सोचो टेक्निकल तो आप एक साल से पढ़ रहे हो, reasoning तो कितना सात आठ, सात आठ लेक्चर हुआ, तब भी इतने क्वेश्चंस कर पा रहे हो, तो बड़ी बात है ना फिर। तो जितना एफर्ट टेक्निकल को दिया, अगर उसका 20% भी दोगे ना तो 50 में 45 आ जाएंगे आपके। चलिए बताइए इसका आंसर बताइए, what is the answer? A, okay. तो देखो जरा क्या बोला है, पहले इसको देख लो। एल ओ, ये तो अपोजिट नहीं लग रहा क्या? एफ का अपोजिट यू, 11 का डबल डबल, ठीक है। उसके बाद T G T, A B opposite, A B opposite और ए डबल, तो 22 का अपोजिट या हाफ, हाफ तो है नहीं तो डबल ही होगा, कितना हो गया 44। ए का अपोजिट जेड, पी का अपोजिट के, तो Z K 44, right answer is A. ठीक है क्या, राइट आंसर इज ए। आगे बढ़ जाएं, इसका आंसर बताइए, इसका आंसर बताइए। उकसाना, हतोत्साहित करना, तो उकसाना हतोत्साहित करना, तो बताओ पारंगत।
इसका क्या होगा? ये बेसिकली क्या है, उकसाना और हतोत्साहित करना। उकसाना मतलब पॉजिटिव वर्ड में है कि मोटिवेट करना, ठीक है ना, मोटिवेट करना। तो मोटिवेट का डीमोटिवेट करना, ठीक है ना, डिस्करेज। तो that is opposite, like opposite. तो इसी तरीके से पारंगत, पारंगत मतलब ज्ञाता, बेसिकली पारंगत का मतलब ज्ञाता, मतलब बहुत अच्छे से वो काम आता है, पारंगत है। तो पारंगत का अपोजिट क्या हो जाएगा? अल्पज्ञ, सुपरफिशियल, अल्पज्ञ, आधा ज्ञानी। What is the answer? Answer is A. Reasoning come, English ज्यादा लग रहा है ये, ये तो चलो हिंदी की वजह से थोड़ा बहुत हिंदी आती है उसके हिसाब से बता रहा हूँ। हाँ, अगर इंग्लिश भी नहीं आती, हिंदी भी नहीं आती, फिर तो गए काम से। चलो इंग्लिश तो खैर मुझे भी नहीं पता। इसका बताओ 11, D, okay D, very good. तो 20 से 30 कितने का गैप? 10। सबसे पहला काम तो यही होता है डिफरेंस निकालने वाला ना, सबसे पहला काम यही। 10, एक क्या गैप कितना? 12, 42 से 56 कितना? 14, तो ये इसका कितना गैप आ जाएगा? 16। तो 56 प्लस 16 कितना हो गया? 6 6 12, 5 1 6 1 7। What is the answer? Answer is D. ठीक है, सिंपल है ये तो, ये तो काफी सिंपल था। ये कैसे बोल रहे हो आप? प्लस टू नहीं, प्लस ट्वेल्व ना, मतलब प्लस सिक्सटीन ना, फिफ्टी सिक्स प्लस सिक्सटीन। ठीक है, चलिए आगे बढ़ जाते हैं। दिख रहा है क्या ये? एक खोजो, देखिए कितनी तेज है आँखें तुम्हारी, खोज के दिखाओ। नहीं खोज पाए तो चश्मा बनवा लेना जाके।
नजरें तेज हैं तुम्हारी, हैं। चलो बढ़िया, right answer is what, B. देखो जरा यहाँ ध्यान दो, याद रखना reasoning का पेपर अगर वो चाह लेना तो टफ बना ही देंगे, वो इजी भी बना देंगे टफ। ये देखो ए है, उसके बाद ए देखो ए छिपा हुआ है, ठीक है क्या दिखा, देखो ये छिपा हुआ है इधर, डन बी। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, आगे बढ़ जाते हैं। तो राइट आंसर इज बी। इसका आंसर बताओ, दिख रहा है क्या, विजिबल है क्या, ये विजिबल है आप लोगों को? ये तो बड़ा आसान है, एक ही पहला लेटर मिलाओ आंसर आ जाएगा, पहला letter, first letter, very good, that is T ना। देखो यहाँ पे मैप, यहाँ पे मिरर रखोगे तो क्या आ जाएगा, टी। देखो उसमें के से स्टार्ट है, उसमें के से स्टार्ट है, इसमें टी है बट उल्टा है, तो right answer is what, D. Done, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसका आंसर बताओ। How many triangles are there in the given figure. देखो 22 में किया था ना हमने क्वेश्चन, क्वेश्चन रिपीट हुआ है बेसिकली, ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाओगे ना बहुत क्वेश्चन रिपीट भी हो सकते हैं कॉन्सेप्ट। बताओ इसका आंसर कितना है, ये 23 का क्वेश्चन है ये। What is the answer? Very good, that is A A. देखो ना, देखो 1 2 3 4, सेम क्वेश्चन किया था हमने अगर आपको याद हो, 5 6 7 8, ठीक है क्या। उसके बाद आ, और कहाँ है, 9 10 11 12 13 14 15 16, ठीक है, 17 18 19 20। सर 4 और कहाँ है, 4 ए है, इसको कंबाइनली देखो आप, दैट इज आल्सो ट्रायंगल, ठीक है, 20 4 24, क्लियर हुआ क्या? तो right answer is what, A. Done. उससे थोड़ा सा अलग है, उसमें तो ऐसे अंदर एक के अंदर एक नहीं बन रहा था, उसमें सिंपल सिंपल बन रहा था, बट आंसर यही था, 24 ही था आंसर, ठीक है क्या। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, इसका आंसर बताएं, क्वेश्चन नंबर 15।
ये थोड़ा सा टाइम ले सकता है। तीस, तेरह, इक्कीस, तीन, दो, चार, दो, ठीक है। तो एक ही तरीका है जो आपको थोड़ा सा शायद आसान करा सकता है, क्या कि आप ये देखो कि डिवीजन कहाँ पे आ रहा है। डिवीजन जहाँ भी आए फर्स्ट सेकेंड थर्ड, वो कंप्लीट डिवीजन होना चाहिए। तो कंप्लीट डिवीजन हो रहा है तो एक काम करते हैं, पहले इसी को टेस्ट कर लेते हैं, पहले इसी को टेस्ट कर लेते हैं। तो तीस minus minus division equal cross and plus. अब सॉल्व करके देख लेते हैं सही है या नहीं है, ठीक है। ये कितना आ जाएगा, आठ दो दस, इधर आ जाओ, तीस माइनस तेरह माइनस इक्कीस माइनस तीन, सॉरी इक्कीस डिवीजन बाई थ्री कितना हो जाएगा सेवन। तो तीस माइनस बीस, ये भी कितना होगा दस ही होगा, इधर भी कितना आया दस आया है, तो इसका मतलब ये पहला वाला ही सही हो जाएगा, ठीक है क्या। First one is right answer, done. आपसे ज़्यादा मेहनत नहीं करवाया इन्होंने पहले में ही। नेक्स्ट, इसका आंसर बताइए, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन क्या है? Question number sixteen, in a certain code language D I L Q है ना ये, ठीक है, एक क्यू है, D I L Q is written as F K N S and S B G K is written as U D I M, how will F O R A will be written? बोलो जल्दी। सबसे पहले नंबर लिख लेते हैं यार, चार नौ बारह सत्रह, सिक्स इलेवन फोर्टीन उन्नीस। देखो plus two plus two plus two, ये तो प्लस टू वाला सीन लग रहा, ठीक है ना। तो छः पंद्रह अठारह एक, आठ सत्रह बीस और ये तीन, कितना हो जाएगा, आठ के लिए एच, सत्रह के लिए क्यू, बीस के लिए टी, तीन के लिए C, H Q T C. और is answer, answer is B, ठीक है। चलिए आंसर आगे बढ़ जाते हैं। चलिए इसका आंसर बताइए। In a certain code language lights is written as 93 and B A double T E R is written as one zero T one zero two, how will bring will be written in that language. ठीक है, अब यहाँ पे ध्यान से समझो, जब भी ये क्वेश्चन आए तो आप दो पॉसिबिलिटी होगी, सिर्फ दो पॉसिबिलिटी, इसके अलावा बहुत रेयर है कि तीसरा टाइप का कोई क्वेश्चन बनेगा। तो बहुत ध्यान से सुन लो जब भी ये क्वेश्चन आएगा। सबसे पहले आप क्या किया करो ना, सबसे पहले आप नंबर लिख लो, कितना, बारह प्लस नौ प्लस सात प्लस आठ प्लस बीस प्लस उन्नीस, डायरेक्ट नंबर लिख लिया। एक बार इसको ऐड कर लो, ऐड कर लो, कितना आ रहा है, बारह नौ, बारह नौ इक्कीस, इक्कीस सात अट्ठाईस, अट्ठाईस आठ छत्तीस, छत्तीस और बीस कितना, छप्पन, छप्पन और उन्नीस, छप्पन और सॉरी छप्पन और उन्नीस, छाछठ छिहत्तर, सेवेंटी फाइव आ रहा है, सेवेंटी फाइव, बट दिया कितना है नाइन्टी थ्री, तो इसका मतलब ए वाला पैटर्न तो नहीं लग रहा। फिर जैसे ही आपको दिख गया कि वो नहीं है, फिर आप क्या करोगे, दूसरा थॉट प्रोसेस आपके दिमाग में क्या आना चाहिए, देखो जरा, इसका अपोजिट लिखो, एल का ओ, आई का आर, जी का टी, एच का एस, टी का जी और एस का कितना होता है एच। अब एक बार इसका ऐड करो, उसका ऐड किया नहीं आया, इसका ऐड करो, देखो कितना आ रहा है, कितना आएगा, पंद्रह प्लस अठारह प्लस बीस प्लस उन्नीस प्लस सात प्लस आठ, कितना आ रहा है ये देखो जरा, आठ सात पंद्रह, आठ और पंद्रह, पंद्रह पंद्रह कितना हो गया ये तीस हो गया, तीस प्लस बीस प्लस अठारह छत्तीस सैंतीस, तो पचास वाई, ए का जेड, जी जी और ई का भी, आर का आई, तो ए पच्चीस, ए छब्बीस प्लस सात सात, सात प्लस सात प्लस बाईस प्लस नौ, ये जोड़ना जरा कितना, फिफ्टी वन प्लस चौदह प्लस बाईस प्लस नौ, तो ये कितना हो गया fifty five, sixty five plus बाईस नौ thirty one, ninety six, ninety six plus ये देखो जरा कुछ ऐसा लग रहा है, इसे कितना आ रहा था एट्टी सेवन, हाँ ठीक है ठीक है, एट्टी सेवन प्लस सिक्स कर दे रहे हैं, ठीक है क्या, एट्टी सेवन, देखो एट्टी सेवन इसका आया था, नाइन्टी सिक्स इसका आया, बट इसको लिखा क्या इन्होंने नाइन्टी थ्री, देख रहे हो कितना दिमाग लगा रहे हैं, एट्टी सेवन प्लस सिक्स तब जाके क्या आएगा नाइन्टी थ्री, नाइन्टी सिक्स आ गया प्लस सिक्स, हाँ प्लस सिक्स, प्लस सिक्स कितना आ जाएगा, that is one zero two, one zero two. Done. अब ब्रिंग को पहले अपन लिख लेते हैं। ब्रिंग को क्या लिखें, ब्रिंग को वाई इंडियन रेलवे, आर का आई, आई का आर, मैन एम, जी का टी, तो 25 प्लस 9 प्लस 18 प्लस 13 प्लस 20 कितना हो जाएगा, ये ऐड करें जरा, 33 ना, तो 5 85, और 85 प्लस लेटर, 85 प्लस लेटर कितना, 5, तो बेसिकली कितना आ जाएगा answer, answer is C, that is 90। अच्छा था यार, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था ये। ऐसे क्वेश्चन के लिए तैयार रहना आप। समझ में आया नहीं सबको? मतलब इनको सिर्फ अपोजिट करके संतुष्टि नहीं मिली कि अपोजिट करके फिर आसान हो जाएगा। मतलब एक तो, एक तो होता है कि बहुत आसान, क्या करना था, सिंपल इसी नंबर का लेटर, इसी पोजीशन, मतलब ये जो लेटर देगा उसी का नंबर लिख करके डायरेक्ट बोल देगा, वो तो हो गया बहुत आसान। थोड़ा सा ट्विस्ट करना है तो क्या करेंगे, उसका अपोजिट का नंबर लिख देंगे। और ज्यादा ट्विस्ट करना है आपको, और ज्यादा कष्ट देना है तो क्या करेंगे, उसमें भी नंबर ऐड कर देंगे। अब देखो यहाँ पे सेम नंबर भी ऐड नहीं किया कि लाइक 6 इसमें 6 इसमें, अब इसमें देखो यहाँ भी गेम कर गए हो। ये तो चलो अच्छा है कि यहाँ पे क्या ऑप्शन नहीं था, 86 ऑप्शन नहीं था, नहीं तो वहां भी ट्रेजेडी हो जाती फिर। समझ रहे हो कि नहीं, कि पता लगा जो आया 85 सॉरी 91 ऑप्शन में नहीं है, नहीं तो पता लगा उसमें हम 6 ऐड कर देते कि इधर भी 6 ऐड है, उधर भी 6 ऐड है, उधर भी 6 ऐड कर दिया, तो वहां पे और दिक्कत हो जानी थी। समझने की कोशिश करो कॉन्सेप्ट को, ठीक है ना। इजी वाले क्वेश्चन आप कर ही लोगे, याद रखना। ये जो क्वेश्चन आपको सिखा रहे हैं ना, यही क्वेश्चन आपको वहां पे और लोगों से अलग करेंगे। इजी वाले क्वेश्चन जो करके खुश होते हो ना आप, वो तो कर ही लोगे, आप भी कर लोगे, बाकी भी कर लेंगे। डन। तो right answer is C. Clear है सबको? आगे बढ़ जाएं, एक बार बता दो क्वेश्चन सबको समझ में आया कि नहीं? जो नंबर दिया था उसका अपोजिट लिया, उसका पोजीशन नंबर लिखा, उसमें नंबर ऑफ लेटर्स ऐड कर दिया, सेम प्रोसीजर यहाँ पे किया, और उसी तरीके से हमें निकालना किसका था, इसका ब्रिंग का, तो हमने उसका अपोजिट किया, लेटर ऐड किया, प्लस उसमें 5 ऐड कर दिया, तो ये हमारा आंसर आ गया। डन। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 18, क्वेश्चन नंबर 18, इसका आंसर बताइए, आया किसी का?
देखो जब भी नंबर आए ना इतना तो समझ जाया करो। ऐसा एक क्वेश्चन हमने किया भी था अगर आपको याद हो तो। जैसे अब इतना तो समझ में आ रहा है कि स्क्वायर होगा, बट सत्रह का स्क्वायर होता क्या है? सत्रह का स्क्वायर होता है 289, 289, बट दिया कितना है 374। तो आपके दिमाग में पता क्या आना चाहिए, सबसे पहले, सबसे पहले क्या किया करो, इस नंबर में से ये वाला नंबर घटाओ आप। एग्जाम में ऐसे ही करना है, जब आपको डायरेक्ट स्क्वायर ना दिखे ना तो पहले घटा के देखो, और अगर वो जो सब्ट्रैक्शन आ रहा है that is the multiplication of 17, समझ लो आपका काम हो गया। ठीक है, घटा के देखते हैं कितना आएगा। 14 माइनस 9 कितना, 5, 16 माइनस 8 कितना, 8। अब देखो 85 is a multiplication of what, 17 ना, 17 ना, इसका मतलब हो क्या रहा है, 17 का स्क्वायर प्लस 17 गुणे 5, ये आ गया 289। इतना तो हम सोच सकते हैं ना यार, ब-, कोई बहुत बड़ा, कोई बहुत बड़ी बात नहीं बोल रहा हूं मैं आपसे। सर ये सही है या नहीं है कैसे पता चलेगा, इसको निकाल लो आप, 13 का स्क्वायर प्लस 13 गुणे 5, देखो थ्री, टू थर्टी फोर आ रहा है क्या, 13 का स्क्वायर कितना होता है 169, और तेरह पच्चे पैंसठ कितना चार, छः छः बारह, इकतीस, तीन और एक दो, मतलब हम सही जा रहे हैं, हम सही जा रहे हैं। ठीक है क्या, तो बस कुछ नहीं, क्या करना हमने 14 का स्क्वायर करना है प्लस 14 इंटू फाइव कर देना है। तो 14 का स्क्वायर कितना होता है 196 और 14 5 कितना हो जाएगा बोलो 70, तो कितना हो जाएगा सात सात six two double six. What is the right answer? Right answer is C. Confidence खत्म तो नहीं हो रहा reasoning में, नालायक तो नहीं समझने लगे अपने आप को, मत समझना, क्वेश्चन अच्छा है, क्वेश्चन अच्छे हैं बेसिकली। ठीक है, ओके आगे बढ़ जाएं, इसका आंसर बताओ, बोलो। क्वेश्चन नंबर 19, बोलो जल्दी। क्वेश्चन नंबर 19, एक आंसर आ गया, जल्दीबाजी में गलती नहीं। 3 को 20, अब 3 के थ्री ट्वेंटी के आसपास 3 का मल्टीप्लीकेशन कौन हो सकता है? या तो 3 इंटू सेवन या तो 3 इंटू सिक्स, यस या नो? 3 इंटू सेवन या 3 इंटू सिक्स, तो 3 इंटू सिक्स छतरी का अठारह, अठारह प्लस दो बीस, ग्यारह छका छाछठ प्लस दो अड़सठ, तो सात छंग बयालीस प्लस दो कितना? चौवालीस। आंसर इज डी। ठीक है क्या? आंसर इज डी। समझ में आया नहीं? Multiplied by 6, that number 3 into 6 plus 2, 11 into 6 plus 2, 7 into 6 plus 2, that is 44। चलो इसका आंसर बताओ संजय आपने। चलो देखो क्या है, ध्यान से देखते हैं, एक एक करके समझते हैं। ए एंड बी, यहां पे आ जाओ। ए एंड बी कहाँ है? ए है, तो ए बी की पत्नी है, ए बी की पत्नी है, ठीक है, ए बी की पत्नी है, मतलब ये दोनों आपस में क्या है? Husband wife, done. A B की पत्नी है। दूसरा, अब इस पे आ जाओ, बी एंड सी, यहां पे आ जाओ। देखो पढ़ना कैसे होता है, यहां पे बी एंड सी है ना, तो यहां पे ए एंड बी को मत पढ़ो आप, यहां पे ऐसे प-, समझो कि ये बी हैज सी है, तो क्या यहां पे लिखा है ए बी का पिता है, बट आप क्या पढ़ोगे, बी सी का पिता है, बी सी का पिता है, ठीक है ना, बी सी का पिता है, बी सी का पिता है, ठीक है क्या, बी सी का पिता है, डन। अब सी पता नहीं कौन है, मतलब मेल फीमेल पता नहीं, तो बी सी का पिता है। इधर आ जाओ, अब इधर देखो C and D, C and D कहाँ है, ए है, तो सी डी की पत्नी है, सी डी की पत्नी है, सी सी डी की पत्नी है, ठीक है क्या, सी डी की पत्नी है। ओके, आगे देखते हैं, इधर आ जाओ, किस पे, डी एंड ई पे, D at the rate E पे क्या है, डी ई का पुत्र है, डी ई का पुत्र है, ठीक है। यहां पे किसी ई को बना लो आप, तो डी ई का पुत्र है। ओके, उसके बाद अगले पे देखो क्या है, E percentage F, E F का पति है, ई एफ का पति है, यहीं पे एफ, ई एफ का पति है, ठीक है। उसके बाद F plus G, F plus G मतलब एफ जी की माता है, एफ जी की माता है, ठीक है, मतलब यहां पे एफ जी की माता है, एफ जी की माता है। तो अब देखो जरा कहां पे है, क्या पूछा गया, एफ जी की माता है, तो सी जी से किस तरीके से संबंधित है, ये दोनों भाई हुए, ये आपस में दोनों भाई हुए और भाई की पत्नी, तो बेसिकली सी जी के भाई की पत्नी है, ठीक है ना। हम्म, ठीक, ट्री यही बनेगा, ट्री यही बनेगा, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, इसका आंसर बताओ, question number 21, question number 21, select the figure from the option that can replace the question mark and complete the given pattern. एक सर्कल है, एक सर्कल देखो, इसमें दो सर्कल है, ये भी गलत है, इसमें दो लाइनें हैं, यहाँ भी दो लाइनें हैं, तो what is the answer, answer is C, ठीक है, आंसर इज सी। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, इसका आंसर बताओ, question number 22, question number 22, which of the following option will replace the question mark in the given series? जल्दी बोलो। 17 का स्क्वायर होता है, देखो 289 में अपन क्या करें कि वन बाई सेवनटीन आ जाए, तो 17 से मल्टीप्लाई कर देते, 17 से मल्टीप्लाई कर देते हैं, क्योंकि 289 can be written as 17 into 17, तो एक कैंसिल हो जाएगा। देखो हाँ या ना, अगर मैं इसमें 17 से मल्टीप्लाई करता हूँ, 17 से, तो ये आ जाएगा वन बाई सत्रह, फिर से 17 से मल्टीप्लाई करूंगा कितना आ जाएगा, 17 17 cancel, answer is what, B, ठीक है, आंसर इज व्हाट, बी। देखो डन। तो इसमें पहले सत्रह से मल्टीप्लाई किया तो वन बटा सत्रह आया, वन बाई सत्रह को फिर से सत्रह से मल्टीप्लाई किया तो वन आया, और वन इंटू वन को फिर से सत्रह से मल्टीप्लाई करोगे तो सत्रह आ जाएगा। डन। चलिए आंसर बत-, आगे बताइए। Question number twenty three, if A denotes plus, B denotes, अरे यार इसमें साइन ही गायब है कि, एक मिनट एक मिनट, क्वेश्चन इनकम्प्लीट सा है यार। A denotes, B denotes cross मतलब मल्टीप्लिकेशन, सी डिनोट्स माइनस, ठीक है, A denotes plus and D denotes division. अब बताइए ना, ठीक है, यहां से बताइए। हेलो, तो if A denotes plus, B denotes multiplication, C denotes minus and D denotes division. चलिए बताइए जल्दी आंसर क्या हो जाएगा। 89, C denotes minus 8, A denotes plus, उसके बाद 18, B denotes what, D denotes division. ठीक है, सॉल्व करें। 89 माइनस 8 प्लस 36 division 4, 36 divide by 4 कितना हो जाएगा, ए आपका हो जाएगा 9, तो कितना हो गया नौ, नौ और 8 प्लस 1, तो कितना आ जाएगा 90। What is the answer? Answer is D. ठीक है क्या, answer is what? Answer is D. Clear? चलिए आगे बढ़ जाते हैं। इसका आंसर बताओ, 24, डी डी। तो सबसे पहले क्या करें, वृक्ष काटेंगे, पेड़, सबसे पहले पेड़ काटेंगे और पेड़ से क्या निकलेगी, लकड़ी।
फिर लकड़ी से बेसिकली क्या निकलेगा, तख्ता, एक तरीके से पतले पतले स्ट्रिप टाइप ना, तो दैट इज थ्री। उसके बाद फिर सेल्फ, और सेल्फ से बेसिकली क्या हो जाएगा, क्या बन जाएगा, कपबोर्ड, अलमारी टाइप, ठीक है। तो what is the answer, answer is D, ठीक है क्या। नेक्स्ट इसका आंसर बताओ, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव। देखो कितना, बीस, सोलह, बारह, ये कितना आ जाएगा आठ, तो आठ से क्या होता है बेसिकली एच, ठीक है, एच, अच्छा तो ये कितना बीस, अब ये आठ हो रहा है, तो देखो जरा क्या हो रहा है, बीस के बाद ये आठ हो रहा है, मतलब हो क्या रहा है, माइनस ट्वेल्व हो रहा है, माइनस ट्वेल्व, ध्यान से समझो, माइनस ट्वेल्व, तो फिर से आठ में से माइनस ट्वेल्व, तो बेसिकली कितना हो जाएगा बाईस। अब बाईस में से माइनस ट्वेल्व कितना आएगा दस, दस, दस के लिए क्या होगा जे, तो H J, H J, what is the answer, answer is D, ठीक है, आंसर इज डी, डन। चलो कोई बात नहीं, बना लो खाना। तो चलो इसका नेक्स्ट पार्ट अपन कल डिस्कस करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस, ट्वेंटी थ्री के क्वेश्चंस आपको सीखने को बहुत कुछ मिलेगा, ठीक है ना, इसलिए ये पेपर करवा रहा हूँ ताकि नए नए कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस करा पाऊँ। डन। अच्छा, आप इससे मत परेशान होना सर कि एक डेढ़ घंटे हो गए, पच्चीस क्वेश्चन हुए, यहाँ पे हम सीख रहे हैं, फिर प्रैक्टिस करेंगे, फिर स्पीड बढ़ेगी, ठीक है ना, उस बात से जरा भी परेशान नहीं होना है। डन। तो चलो ठीक है, फिर मिलते हैं फिर कल नेक्स्ट ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन के साथ, ठीक है। Good night everyone.